unhealthy food या हेल्थ ड्रिंक के नाम पर अब शुगर या केमिकल बेचना आसान नहीं होगा। सरकार जल्द ही पैकेज्ड और फास्ट फूड की सेफ्टी को लेकर मानक तय करने वाली है। यही नहीं, विज्ञापनों के दावे में कितनी हकीकत है इसकी भी पड़ताल की जाएगी। फूड सेफ्टी को लेकर आखिर सरकार का प्लान क्या है, देखिए इस रिपोर्ट में।
बढ़ते junk food, फ्रोजन, preserved food पर नियंत्रण लगाने की तैयारी हो रही है। सरकार इस दिशा में कदम उठा रही है। इसके लिए उपभोक्ता मामले मंत्रालय की अतिरिक्त सचिव की अध्यक्षता में कमेटी बनाई गई है। इसमें उपभोक्ता मामले मंत्रालय, FSSAI, स्वास्थ्य मंत्रालय, महिला एवं बाल विकास मंत्रालय के प्रतिनिधि शामिल होंगे। कमेटी सभी स्टेक होल्डर्स के साथ बैठक कर छह महीने में अपनी रिपोर्ट देगी। ये कमेटी पैकेज्ड फूड को लेकर मानक तय करेगी। खाने से संबंधित विज्ञापनों को लेकर और ज्यादा सख्त तरीके से जांच पड़ताल होगी। चीनी और नमक की आवश्यकता से अधिक मात्रा को लेकर मानक तय होंगे। खाने में केमिकल की अधिक मात्रा को रेगुलेशन के दायरे में लाने का प्रयास होगा। कई बार इस्तेमाल किए जाने वाले तेल का इस्तेमाल बिल्कुल बंद हो, इसे लेकर प्रयास किए जाएंगे। साथ ही हाइजीन को लेकर सख्ती से पालन किया जाएगा। पिछले दिनों बॉर्नवीटा को लेकर इस पर बहस शुरू हुई थी। उसके साथ ही कई और रिपोर्ट्स में कहा गया कि लोगों के खाने की आदत बदल रही है। ऐसे में फूड क्वालिटी को लेकर नियमन पर काम करने को लेकर सरकार गंभीरता दिखा रही है। इसको Zee Business इम्पैक्ट कह सकते हैं। बॉर्नवीटा मामले के दौरान हमने बताया था कि उपभोक्ता मामले मंत्रालय इस संदर्भ में विचार कर रहा है। आपको बता दें कि भारत में फास्ट फूड की खपत बढ़ गई है। हाल ही में डब्ल्यू एच ओ ने अपनी एक रिपोर्ट जारी की है, जिसमें कहा गया है कि फास्ट फूड की बिक्री में तेजी से इजाफा हुआ है। ऐसे में भारत के ज्यादातर लोग मोटापे के शिकार हो सकते हैं। ऐसे में जितना हो सके आपको घर का खाना खाना चाहिए। Bureau report, Zee Media.